भाई साब जब भी हम Mid Cap category के mutual fund से related बात करते हैं तो हमारे दिमाग में कुछ ही asset management company आती है चाहें वो HDFC का माल लो Mid Cap या फिर ICSA का Mid Cap माल लो तो ये तो हर investors की जवान पर रटे हुए हैं पर यही दोनों ही ये दोनों ही asset management company जिसके पास है एक बार उसको विचार करने की जरूरत है इसके साथ-साथ जब हम अच्छी category में बात करते हैं तो HDFC का नाम HDFC का नाम हमारी जवान पर आता है कि भाई अच्छा asset management company है बढ़िया तरीके से Mid Cap के डिगरी में return दे रही है ठीक है इसके साथ-साथ अगर मैं PGI इंडिया Mid Cap की बात करूँ तो उसका भी नाम जवान पर इंवेस्टर्स की आ ही जाता है किसी ना किसी बहाने से इसके साथ मोतिलाल उसवाल Mid Cap का भी नाम बहाने से आ जाता है मेरा asset के Mid Cap का भी नाम बहाने से निकल के आ जाता है SBI Mid Cap की बात करेंगे तुभी चर्चा का subject में जहां participation है Mid Cap के डिगरी के अंदर तो इन सारी के डिगरी का नाम Mid Cap के डिगरी में बड़े ही जोर शोर और सम्मा चलता है कि भाई ये भी Mid Cap के डिगरी का mutual fund है काफी हद तक Mid Cap के डिगरी में इस fund के बारे में काफी कम लोगों को पता है पर जिने भी पता है वो लुथ पूठा रहे हैं return का अगर मैं इसके NAV यानि कि net asset value की बात करूंगा तो 101 रुपए का NAV चल रहा है बिल्कुल बेवहा लिखवा दिया लगी ये बात अलग है कि जब मैं स्कूल में पढ़ता था तब दोस्त लोग बेवहार लिखवाने के लिए तो पैसे ले जाते थे पर ये बात अलग है कि बाहर पार्टी हो जाती थी बाद में ठीक अगले दिन कैंटीन में जाके समोसे बगएरा खा रहे है एक सालें बात करेंगे तो 18.94% के CAGR के साब से return इस mutual fund ने दिया है जो कि ये दिखाता है कि भाई trust तो बना दिया है तीन सालें बात करेंगे तो 30.96% के CAGR के साब से return तीन साल में दिया है यानि कि भाई साब जबड़ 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 तरीके से return इस asset management company ने दिया है और 5 सालें बात करेंगे तो 19.06% के CAGR के साब से return maximum बात करेंगे तो 20.36% का CAGR ये दिखाता है कि mid cap category में अगर कोटक mid cap category में अगर हम मोतिलाल उसवाल mid cap को छोड़ दें देखिए कहते हैं इस fund का नाम भी जबड़ जबान पे आई गया जुबा कैसी है जुबा बहेंगे नहीं है क्या भाई जबाब देना आप लोग ठीक है तो maximum return की अगर हम बात करेंगे तो 20.36% के CAGR के साब से जब दिया mid cap के डिगरी के return के बामने बात करते हैं तो मोतिलाल उस्वाल का नाम निकल के आता है फिर इसके बाद इस समय लोगों की जबान पे लगा हुआ है बिल्कुल जबापे लागारे रलागारे किसका तड़का है HDFC mid cap का तड़का maximum बात करेंगे यहां कोटक emerging equity fund का भी नाम investors की जबान पे आई ही जाता है फिसल के क्योंकि अभी जबान मेरी भी फिसल गई थी तो हमने का चलिये रिवील किया जाए नाम कोटक emerging equity fund maximum return की बात करेंगे 20.36% के CEGR के साबसे इस mutual fund ने return दिया है timing की बात करेंगे तो पिछले 10 साल यह अपने investors को दे चुका है value research ने इसको 4 out of 5 rate किया है mid cap category में बहुत ही जबर्जस return investors को इस fund ने deliver करके दिया है पंकज तिब्रेवाद साहब आपके पैसे को manage करके चल रहा है बहुत ही जबर्जस fund manager बहुत ही जबर्जस qualification के साथ साथी साथ experience भी इनका तकड़ा है जिसे आप बगल में देख सकते थे इसके साथ साथ return की बात करेंगे 6 महीने में देखे 18.94% है एक साल में 18.94 सिमिलर है तीन महीने में बात करेंगे वाईसा पैसा 124% पैसा डबल कर दिया 3 साल में ही पांस साल में बात करेंगे तो 1.39 टाइमस इसलिए बोलते हैं भाई mutual fund के अंदर अगर आप हो तो minimum आपने कम से कम कम से कम गिरी से गिरी आलत में 15 से 20 साल आपको देने ही चाहिए mutual fund के अंदर पर अगर एक अच्छा हो decent return आपको अगर बनाना है SIP के माध्यम से तो फिर इसके लिए 25 से 30 साल देने चाहिए और index fund के अंदर हो तो 35 से 40 साल 30 से 35 साल आप इतना minimum दो index fund को दो 10 साल में बात करेंगे आपके पैसे को 8 गुना कर दिया भाई 8.92 टाइमस डैट मींस कि almost approximately आपको 9 गुना 10 साल में इस mutual fund न एक लाग का 8 लाग 92 अजर बना दिया तो देखते ही बन रहा है return के इसाब से risk आपका वेरिया रहता है क्योंकि आपका पैसा equity market में लगता है तालियों की गलगला हाट रुपनी नहीं चाहिए Kota का emerging equity fund direct plan growth की में आपके सामने चर्चा कर रहा था बहुत ही बहतरीन asset management company बहुत ही जबरजस्त expense ratio साथ ही साथ asset size की बात करेंगे तो 31,388 करोड का asset size ये दिखाता है कि भाई investors ने भी जम कर खरिदारी करिये है इस fund के अंदर 0.38% का expense ratio एक decent expense ratio एक सधा हुआ expense ratio ये आप से charge करके चल रहा है 6.29% का ये cash hold करके चल रहा है nifty mid cap 150 total return index को इन्होंने benchmark की तौर पे लिया है plan growth है 365 दिन के अंदर निकलने के चेश्टा करोगे तो मेरे भाई asset management company asset management company आप से 1% का exit load लगा देगी अगर आप 10% से उपर के unit sale करोगे मेरे भाई exit load क्या होता है आपको रोकने के लिए एक penalty डाली जाती है ताकि आप asset management company को time दो return देने के लिए है की नहीं भाई है है ना बिल्कुल सही है mutual fund बहुत सही है और भाई साब पनवेल भाले भाई है कैस क्या हाल चाल सब कुछ बढ़या के नहीं बढ़या आपका बिल्कुल comment करते रहेगा comment की बरसात करतीजिए अच्छे comment कीजिए खरब comment कीजिए जैसे comment करना है कीजिए पर comment जरूर कीजिए का मज़ा आता है देखे और सुनके capital goods की बात करेंगी तो सबसे ज़्यादा जिन सेक्टर्स में इनका पैसा पड़ा हुआ है वो इन्होंने टार्गेट किया है capital goods 19.64 परसेंट का इन्होंने capital goods को contribute किया है कि अगर आप 1000 रोपे से SIP करते हो तो capital goods जो सेक्टर है उसके अंदर आपका पैसा 19.64 परसेंट जाएगा ठीक है financial, materials, chemicals, consumer discretionary, healthcare, automobile, metals and mining, technology, construction, consumerist, energy, textile, services, कुछ diversified सेक्टर में लगा हुआ है इसके साथ-साथ थोड़ा सा पैसा आपका insurance sector के अंदर भी पढ़ा हुआ है अब बात कर लेते हैं कि इनकी shares में आपका पैसा पढ़ा हुआ है तो others यानि कि जो cash holding करके चल रहे हैं वही है 6.28% का Supreme Industries इसके साथ सतकमिंस इंडिया, Shuffler India, Persistent Systems, SKF India, Oboro Reality, Kajaria Ceramic, Thermax Limited, Solar Industries, P.I. Industries, Kuro Mandil International, Bharat Forge, Aton Limited, JK Cement, Bharat Electronics, Sundram Finance, ये सारे share से जहां पर आपके पैसे को मेंडेन करके डाला गया है सुंद्रम Finance, World Pool of India, IPCA Laboratory, Student Pharmaceutical, Bata India, APL Apollo Tubes, Exide Industries, Ratnamani Matters, Dharamco Cement, AU Small Finance Bank, ICICI Bank Limited, Federal Bank, Shilaform, SRF Limited, Dixon Technology, Vedant Fashion, Mahindra & Mahindra Financial Services, Blue Star, Axis Bank, State Bank of India, Jindal Steel, Balakrishna Industries, Balakrishna Industries एक जवर ज़स्त कंपनीज का नाम भी बढ़ा प्यारा लगता है और रिटन भी इन्वेस्टर्स को ठीक बना के दिया है MRF Limited, MRF तो भाई, एक लाग की उपर निकल गया था यार, क्या जवर ज़स्त, भाई, 60,000 रुपए का जब MRF था मैं इसको बड़े प्यार आँखों देख रहा थो रिस ने पता है पांच रुपए का डिविडेंड दिया इतना क्रेटिस है, इस किया गया मार्केट के अंदर बड़े इसके मीम सी भी वरे है MRF के और भाई, एक लाग की उपर क्रॉस किया देख सकते हो भाई क्या जबरजास है उसके बाद कमेंड कीजिएगा, दिल खुस हो जाएगा, ठीक है और यह देखिए, क्या जबरजास इन्होंने शेर से इन्होंने बहुत तगड़े तगड़े ले रखे हैं, ठीक है इसकी वज़े से ये रिटरन दे पा रहे हैं 20% का और दिखिए, एक consistency maintain करी है चाहे एक साल हो, चाहे तीन साल हो, चाहे पांस साल हो, चाहे maximum बात हो, consistency return में maintain करी हुए, यही एक अच्छे mutual fund को बनाता है कि भाई, अगर आप consistency maintain करो और एक दो परसेंट अगर return कम है, तो कोई दिक्कत नहीं है, investors आपके पास बना रहेगा asset management company के बारे में बात करेंगे, तो कोटक महिंदरा asset management company की चर्चा करेंगे, तो 3,34,396 करोड का asset under management यह दिखाता है कि भाई, investors का trust इस fund के अंदर बना हुआ है, टोटल 142 schemes के साथ ही आते हैं, मेरे भाई, चैनल share कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा, comment जरूर कीजिएगा, और अगर आपके पास regular plan है, तो direct plan पे बने रहना, ठीक है, काफी हद तक आप अपना पैसा बचा लेते हो, अगर आप mutual fund का portfolio maintain करते हैं, तो उसको हर 6 महिने में या एक साल में review जरूर करवाते रहो, क्योंकि एक भी fund अगर आपके पास गड़बड है, तो कोई आपसे ज़्यादा रुपए चार्ज करता नहीं है, review करने के, तो थोड़ा सा ही रुपए लेगा, उसकी चक्कर में आपका 20-25 जर का फाइदा ही हो जाएगा, क्योंकि मैं एक सर देखता हूँ, ये चीज़ें, मेरे भाई यही सबसे अच्छा प्रोसिजर होता है, क्योंकि किसी भी तरीके से आओगे, तो टेक्स तो आपको देना ही है, इससे पहले टेक्स कंसल्टेंट से आप बात जरूर कर लेना, मेरे से डारेक्टली बात करना चाहते हैं, तो मेल आइडी, यूट्यूब के अबाउट सेक्षन में जाना, पूरा डिस्क्लेमर पढ़ना, उसके बाद मैं मेल आइडी वहाँ पर लिखी हुई, आप डारेक्ट मेरे से मेल करके बात कर सकते हो, आसानी से, चलिए, कल फिर्ट मिलेंगे आपके साथ, सेम डाइम सेम चैनल और सीके डी स्टॉक मारके न्यूस चैनल पर प्यात बरसाई रखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत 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 धन्यवाद,